Hi everybody, this is Rupesh Kumar Mishra. देखिए, आज के वीडियो में मैं जो चर्चा करने जा रहा हूँ वो है थ्री के GS examination second sitting answer key के बारे में। तो सेकेंड सिटिंग में जिनका एग्जामिनेशन हुआ उसका आंसर की मैं बता रहा हूँ। परीक्षा में जो क्वेश्चन आपने सॉल्व किया होगा, पेपर पे आपने टिक करा होगा चार में से किसी एक ऑप्शन को, उसको यहाँ से आप वेरिफिकेशन कर लोगे, जो मैं बताऊँगा। हंड्रेड में से लगभग चार पाँच क्वेश्चन ऐसा हो सकता है जिसमें एरर हो, जो कि एक नॉर्मल सी बात है कि जो क्वेश्चन सॉल्व करता है ना, तो उसमें कुछ एरर हो जाता है, कुछ त्रुटियाँ हो जाती है। तो अगर उसमें कहीं कन्फ्यूज़न अगर मुझे लगेगा आगे तो मैं उसको बता दूंगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अगर उसका आप लोग को कन्फर्म आंसर पता होगा तो वो बता दीजिएगा, ताकि बाकी छात्र भी उसको देख के अपना आंसर्स का वेरिफिकेशन कर सकेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन प्रेस करके रखें, साथ में टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के साथ साथ आप इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक तथा यूज़र आईडी आप कह सकते हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आगे बढ़ता हूं मैं, ज़्यादा समय को ना वेस्ट करते हुए। चलिए मैं ऑप्शंस बताते जा रहा हूँ। चलो, पहला का जो राइट ऑप्शन होगा, the top most part of atmosphere, that is one का राइट ऑप्शन बी होगा, ट्रोपोस्फियर। ये होता है सबसे ऊपरी भाग को माना, निम्न। उसके बाद है माउंटेन फॉरेस्ट सेकंड, सेकंड का जो राइट ऑप्शन होगा वो बी होगा, ये माउंटेन इकोसिस्टम, ठीक है, जिसमें मैं टिक लगा दूंगा। इसको आप ध्यान नहीं देना आपको, ये जो टिक लगा हुआ इस पर ध्यान नहीं देना है। जो मैं टिक लगाऊंगा आ, वो होगा, नहीं तो मैं बोल दूंगा कि ए बी सी डी में से कौन सा सही है, उसको आप ध्यान से सुनते जाएं। इसलिए मैं बताता हूँ कि वीडियो को शुरू से अंत तक देखना पड़ता है। थ्री का राइट ऑप्शन आप लोगों को बी होगा। कंप्यूटर के जनक कौन है, तो Charles Babbage. It's a very simple question. CPU का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। चार का राइट ऑप्शन सी होगा। चलिए आगे चलते हैं। पांच, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर, पांचवा का जो राइट ऑप्शन होगा वो ए होगा, सीपीयू। छः, छः का राइट ऑप्शन होगा B, that is eight March. Seven, seven का होगा बी, एस्कॉर्बिक एसिड। आप लोग क्वेश्चन पेपर को अपने समक्ष में रखें, उसके बाद यहां से वीडियो स्टार्ट कर दें और वीडियो को देख लें, फिर आप लोग आंसर को मिलाओगे तो यहाँ पे सहूलियत होगा। पेपर को सामने रखना है आपको। आठ का जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आप लोग का सी, दैट इज स्पैरो, गोरैया जिसको हम बोलते हैं। इसमें ये मोर लगा दिया है तो ये गलत है ना, मोर तो हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, ये राज्य पक्षी पूछ रहा है, that is sparrow. Nine, nine का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा डी। डी में क्या दिया हुआ है जी, हिस्टोलॉजी, स्टडी ऑफ टिश्यू, उत्तक विज्ञान। उसके बाद है ten, plant receive their nutrients mainly from, इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा टेन का डी, मे बी सॉइल।
इसमें मतलब न्यूट्रिएंट्स मेनली सॉइल से ही उसको मिलता है, तो ऑप्शन डी। इसमें कंफर्म नहीं हूँ मैं, लेकिन 90% इसमें जिसने सॉल्व किया है, मैंने तो सॉल्व नहीं करा है इसको, तो एक छात्र है उन्होंने सॉल्व करा है इसको <clears throat> जो ग्रेजुएशन पास आउट है, तो उनके द्वारा कहा गया कि ये सॉइल होगा इसका, तो ठीक है सॉइल 90% बता दिया जाए। 11 है जो how many chambers does a human heart have, 11 का राइट ऑप्शन होगा बी, that is 4। Next question हमारा 12 है, 12 का राइट ऑप्शन आप लोगों का डी होगा, डी को क्लिक करो। थर्टीन, थर्टीन का जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आप लोगों का A, that is carries oxygen. चलिए जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं। चौदह, फोर्टीन का राइट ऑप्शन होगा, फोर्टीन का right option A, it may be possible, it is the most polluted river, सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड कौन है? फोर्टीन का आप लोग आंसर्स बताओगे, ठीक है, इसको मैं छोड़ रहा हूँ। फिफ्टीन, फिफ्टीन का राइट ऑप्शन ए होगा श्रीनगर। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्सटीन, सिक्सटीन का राइट ऑप्शन आप लोग बी लगाओ, India and Pakistan, Radcliffe line, McMahon line. अच्छा मैकमोहन लाइन जो है सो किस कंट्री के बीच में है, किस किस कंट्री के बीच में है बताओ, ठीक है, जैसे रेड क्लिफ है ना इंडिया पाकिस्तान। उसके बाद सेवनटीन, सेवनटीन का राइट ऑप्शन होगा ए तमिलनाडु। एटीन, एटीन का राइट ऑप्शन होगा ए नीलगिरी। नाइनटीन, नाइनटीन का right option B Eastern Ghats, पूर्वी घाट। ट्वेंटी का राइट ऑप्शन ए होगा, that is eighty six percent. Twenty one, twenty one का तो सिंपल क्वेश्चन है, that is uh, कौन चेयरमैन है नीति आयोग के, that is प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर ए। नीति आयोग का पहले नाम था planning commission. Next question 22, that is option C. 23 right option is D, that is D, none of this. Financial emergency has been proclaimed in India. अरे फाइनेंशियल इमरजेंसी इंडिया में आज तक कभी लगा ही नहीं है, ये एकदम ऑप्शन डी इसका 110% होगा, आज तक कभी फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगा है। 352, 356 और 360, तो 360 के तहत शायद लगता है फाइनेंशियल इमरजेंसी। उसके बाद है Lucknow session of Indian National Congress that took place in 1916 was presided by AC Majumdar, जिसको हम बोलते हैं, हाँ एसी मजुमदार राइट ऑप्शन होगा 24 का, 24 का बी, अंबिका चरण मजुमदार। पच्चीस, पच्चीस का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा सी, लेप्रोसी पीपल, कुष्ठ रोगी। 26, 26 का राइट ऑप्शन हो जाएगा आप लोग का that is A, Subhash Chandra Bose. Who among the following referred Mahatma Gandhi as father of nation, निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा है? That is Subhash Chandra Bose. और सुभाष चंद्र बोस ने ही इंडियन नेशनल आ, क्या वो आर्मी, इंडियन नेशनल आर्मी का फॉर्मेशन करा है। सुभाष चंद्र बोस, मोहन सिंह, उसके बाद कहा जाता है रास बिहारी बोस, ये सब हैं। 27, who is the founder of Navvidhan Brahmo Samaj, तो 27 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा बी, राजा राम मोहन रॉय।
ठीक है जी। The system of indirect election 28 का राइट ऑप्शन होगा B, it may be 1892। 29, 29 का राइट ऑप्शन होगा A, that is B R Ambedkar. तीनों राउंड टेबल में इन्होंने अटेंड करा था, ये सम-, सम्मिलित हुए थे भीमराव अंबेडकर साहब। गांधी जी फर्स्ट में नहीं थे, सेकेंड राउंड टेबल में थे, फिर थर्ड में ये नहीं थे। तो बी आर अंबेडकर ने तीनों करा, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट। उसके बाद थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, तो 30 का जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, ऑब्वियसली 1761। उसके बाद 31, हिस्ट्री से काफ़ी सारा क्वेश्चन पूछा गया आप लोग, 31 का राइट ऑप्शन डी होगा, Bhagwat Jawahar Mal. 32 women Indian association, 32 का राइट ऑप्शन होगा आप लोगों का डी, दैट इज 1917। और 1917 सेशन में ही शायद इंडियन नेशनल कांग्रेस की महिला प्रेसिडेंट जो थी वो थी एनी बेसेंट, शायद 95%। ठीक है जी। The Ghadar party was founded in 19 at San Francisco, US use by that is Lala Hardayal. इसका राइट ऑप्शन 33 का बी होगा जी, लाला हरदयाल थे उसमें गदर पार्टी में। थर्टी, थर्टी फोर का राइट ऑप्शन जो है वो सी होगा। थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, 389, मे बी 389 ही है ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। उसके बाद शारदा सदन थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का राइट ऑप्शन डी होगा, पंडित रामाबाई। उसके बाद ताशकंद एग्रीमेंट वाज साइंड, किस किस के बीच में हुआ है, करंट का न्यूज़ है, ए पाकिस्तान और भारत के बीच। 37 का राइट ऑप्शन ए होगा। उसके बाद थर्टी एट, थर्टी एट का राइट ऑप्शन ए होगा, मुस्लिम, इसमें टिक लगा हुआ है तो ये सही है। First defence minister of India, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, बलदेव सिंह, ऑप्शन सी। उसके बाद है अनुशीलन समिति, बारीन्द्र कुमार घोष, 40 का राइट ऑप्शन ए एकदम सही है। How many members can be nominated to Lok Sabha president, 41 का राइट ऑप्शन होगा बी, दैट इज 2। उसके बाद है 42, who among the following put forward the idea of constituent assembly for India for the first time, that is 42 का राइट ऑप्शन होगा बी, गांधी जी। 42, 42 का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, इसका right option forward the idea of constituent assembly, इसका राइट ऑप्शन एम एन रॉय होगा। इसका सी आप लोग टिक करो, इसमें ये गांधी जी गलत होगा, जे एल नेहरू नहीं होगा, बल्कि एम एन रॉय होगा, तो ऑप्शन सी। उसके बाद है 43, 43 का राइट ऑप्शन होगा आप लोगों का B, quasi federal state, H Laski. उसके बाद है 44, 44 का राइट ऑप्शन होगा ए, ये सही लगा हुआ है। 45 का राइट ऑप्शन क्या होगा, 45 का राइट ऑप्शन होगा डी। कितने मौलिक अधिकार अभी हैं हाल फिलहाल में? 6, पहले कितना था 7। राइट टू प्रॉपर्टी जिसको फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से हटा दिया गया है। उसके बाद सिक्स, अ, उसके बाद है 46, 46 का राइट ऑप्शन हो जाएगा आप लोग का बी, 1991, ये गलत है 1992। 49 का राइट ऑप्शन होगा आप लोग का बी, इंडिया। उसके बाद है 48, 48 का राइट ऑप्शन होगा सी, ठीक है, उसके बाद है फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का राइट ऑप्शन होगा बी लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान। फिफ्टी का राइट ऑप्शन होगा political was setup in अठारह सौ पचासी Indian National Congress by A O Hume at Calcutta. नहीं नहीं, तो गुरु, गुरु ये कहाँ पे इसका फर्स्ट सेशन हुआ था? ये हुआ था गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में, मुंबई में। उसके बाद सेक्शन बी फिफ्टी पे हमारा हो चुका है, सेक्शन ए का खत्म। अब section B G environmental studies start होता है। फिफ्टी वन का राइट ऑप्शन क्या होगा? तो वो आप लोग टिक कर लोगे सी, इसमें लगा हुआ है सी, तो सी राइट ऑप्शन है। फिफ्टी टू का डी, हाँ तो डी ठीक है, स्विट्जरलैंड, ये सही है। फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री का ऑप्शन ए बास्केटबॉल ठीक। फिफ्टी फोर किसको फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है? Milkha Singh, option D. Fifty five इसका राइट ऑप्शन सी होगा, that is ये ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। उसके बाद फिफ्टी सिक्स इसका राइट ऑप्शन ए होगा, that is ये जो पलास लगाया गया है। फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन का राइट ऑप्शन सी होगा। फिफ्टी एट, फिफ्टी एट का राइट ऑप्शन ए टेनिस, ये सही है, इसमें टिक लगा हुआ है। फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन का राइट ऑप्शन होगा सी, that is रूस। उसके बाद सिक्सटी, सिक्सटी का राइट ऑप्शन होगा ए, that is Bharat, शतरंज का खेल का शुरुआत। Sixty one making of India, option A, that is Akhilesh Tilotia. Sixty two इसका राइट ऑप्शन होगा ए कौटिल्य। सिक्सटी थ्री इसका राइट ऑप्शन होगा ए, that is गेहूं। उसके बाद सिक्सटी फोर इसका राइट ऑप्शन होगा सी, ये भी सही लगा हुआ है तो इसमें बताने का आवश्यकता नहीं है, न्यूयॉर्क, ऑप्शन सी। उसके बाद सिक्सटी फाइव सार्क का कौन मेंबर नहीं है, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आप लोगों का डी, that is Myanmar. Sixty six का राइट ऑप्शन हो जाएगा आप लोगों का B, that is Geneva. Sixty seven, sixty seven का राइट ऑप्शन होगा D, that is it, that is six. Sixty seven का ऑप्शन ये डी सिक्स। जी सेवन में कौन कौन आता है? Includes that is South Africa, Australia, India not, that is sixty eight का राइट ऑप्शन होगा डी इटली। जी फिफ्टीन का कौन कौन is a group of, that is sixty nine का राइट ऑप्शन होगा ए डेवलपिंग कंट्रीज। उसके बाद सेवेंटी, सेवेंटी का राइट ऑप्शन होगा सी, that is trig ट्रिगवेली। सेवेंटी वन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आप लोग का बी, इसमें कंफर्मेशन नहीं है सेवेंटी वन में, ठीक है, इसको मैं घेर दे रहा हूँ। किसी को कंफर्म आंसर सेवेंटी वन का पता होगा तो बताएंगे, लेकिन मेरे हिसाब से इसका सेवेंटी वन का बी ही होगा, that is Pakistan. Seventy two का राइट ऑप्शन आप लोग का हो जाएगा that is B, option number green algae वाला। सेवेंटी थ्री का राइट ऑप्शन होगा A, that is Theophrastus, who is the father of botany, option number A. Seventy four that is ये दैट इज़ सेवेंटी फोर का प्रमस्तिष्क करके कुछ होता है जी। सेवेंटी फाइव का राइट ऑप्शन होगा बी दैट इज़ पेट। सेवेंटी सिक्स का राइट ऑप्शन होगा डी या फिर ए में से कोई एक हो सकता है, या तो डी होगा या तो ये ए होगा, लेकिन आप लोग ज़्यादा उम्मीद करो डी होना चाहिए, उपरोक्त सभी। सेवेंटी सेवन इसका राइट ऑप्शन ए, ये फीमर टिक किया गया है। सेवेंटी एट इसका राइट ऑप्शन होगा A that is fructose. Seventy nine that is the formula of fructose. Seventy nine का राइट ऑप्शन होगा बी, सी सिक्स एक्स बारह ओ सिक्स ऑप्शन बी। उसके बाद है एटी, एटी का राइट ऑप्शन होगा A that is Saurabh Garg. Eighty one first chief of defence staff, eighty one का राइट ऑप्शन होगा C that is Bipin Rawat साहब। आपको पता होगा कि हेली इनका चॉपर क्रैश हो गया था जिनमें इनका मृत्यु हो गया, जिसमें इनका जिनमें इनका देहांत हो गया पिछले साल दिसंबर के महीने में 2021 में शायद। उसके बाद है 82, 82 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा A that is New Zealand. 83 का जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा B that is UNDP. 84, 84 का राइट ऑप्शन होगा सी, इसमें ये सी लगा हुआ है, हाँ सी लगा हुआ है तो सी ऑप्शन। 85 का राइट ऑप्शन आप लोग टिक करोगे ए, इसमें होगा दिल्ली। 86 का राइट ऑप्शन होगा आप लोग का सी दैट इज प्लेटिनम. 87, 87 का राइट ऑप्शन हो जाएगा आप लोग का बी दैट इज पारा मतलब मरकरी। और 88 का जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आप लोगों का डी दैट इज इनमें से कोई नहीं, कहीं कहीं डी ऑप्शन भी सही होता है। उसके बाद है 89, 89 का राइट ऑप्शन होगा D that is all of the above. 90 का राइट ऑप्शन होगा सी दैट इज ब्रोमीन. वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दूसरे छात्रों तक भी शेयर करें ताकि वो लोग भी यहाँ से अपने आंसर्स का वेरिफिकेशन ईजिली कर सकें। 91 का राइट ऑप्शन देख लेते हैं। 91 का राइट ऑप्शन सी होगा लेड। 92 इसका ऑप्शन ए होगा। जिस बच्चे ने इसको सॉल्व किया है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें लग रहा है कि सॉल्व किया गया है। इसमें टिक जो इन्होंने लगाया मैक्सिमम ऐसा है कि सही है। 93 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा सी, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, रक्षा मंत्रालय। 94 international day of women जजेस were celebrated first time in which year. 94 का राइट ऑप्शन आप लोग डी होगा 2022। 95 का राइट ऑप्शन ए होगा गुजरात। 96 तो राइट ऑप्शन होगा बी दैट इज श्रीलंका. उसके बाद 97, 97 का राइट ऑप्शन होगा बी दैट इज नाटो. उसके बाद है 98, 98 का राइट ऑप्शन होगा ए, 1973 प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में पूछ रहा है। 99 का राइट ऑप्शन होगा डी, 99 का डी। और लास्ट है हमारा 100, 100 का जी ट्वेंटी कब स्टैब्लिश हुआ था, 100 का राइट ऑप्शन होगा बी दैट इज 1999 में। आई थिंक मैंने जितना आपको समझाया वो क्लियरली आपको समझ आ गया होगा, आपका आपने आंसर्स का वेरिफिकेशन कर लिया होगा। कितना आप स्कोर कर पा रहे हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैंने पहले बता दिया था कि इसमें एक दो परसेंट का एरर हो सकता है, जो कि नॉर्मल सी बात है कि सॉल्व करते टाइम हो जाता है, लेकिन आप लोग कितना स्कोर कर पा रहे हो ये आप बताओगे और रिजल्ट भी आपका कुछ इसी तरह के देखने को मिलेगा जब आप लोग का परीक्षा परिणाम प्रकाशित विश्वविद्यालय द्वारा किया जाएगा। अब इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलेंगे हम लोग बहुत जल्द, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।